तो एक लंबे गैर के बाद में हम लोग आज फिर से जो हमारा रणिंग क्याप्टर था हुआ है human health and disease human health and disease में दो पार्ट है एक पार्ट है disease और दूसरा पार्ट है एक पार्ट को हम लोगों ने पहले कंप्लिट किया था और जो सेकेंड पार्ट है हमारा अब उसे हम लोग को स्टार्ट करना है तो आज हम लोग टॉपिक के स्टार्ट करेंगे इमनिटी ओके हम लोग करेंगे इमनिटी की तो हम जानते हैं कि जब से हमारा जनम होता है और जब तक हमारा मिर्थिव नहीं होता है तब तक हम किसी ना किसी पैथोजेन से फाइट करते रहते हैं हमारा बोडी हमारा इमनिटी सिस्टम वो पैथोजेन से फाइट करते रहता है तो जो पैथोजेन से हमारा बोडी फाइट करता है वो फाइट करने की जो एबिलिटी है हमारे बोडी के अंदर उसी को हम लोग क अबिट्स्टांग से जो हमारे बौडी का नहीं है उससे अपने वौडी से बाहर निकालो नहीं तो बिमार पढ़ जाओगे उसी रिस्पॉंस को उसी हम खेलता है तो इम्मुनिटी जो है हम सभी जानते हैं कि एवरी और्गनिजम ऐसा नहीं कि सिर्फ हमारे इमेन बॉडी में ठीक है लगभग इतने ही और्गनिजम है वो हमेशा किसी ना किसी पैथोजन से फाइट करते रहते हैं खास करके जो एनिमल्स हैं और प्लांट हैं यह दोनों किसी के लिए तो वो कोई ना कोई पैथोजन से फाइट करते हैं अपने आपको हेल्दी करने के लिए तो इसलिए हो हम जानते हैं कि एवरी और्गनिजम और्गनिजम कि लाइट टाइम कि आवम है कि इवरी और्गनिजम में हाई तो बाति çıkar को किसी दूसरे चीज — से इस्ट से कोई आपक यह टी है यह संसे निए हैं तो आपकोड़ी और्गनिजम लेbnिख आँ है। में ली और्गनिजम attacked by lifetime attacked by patrogen disease causing माइक्रोब तो दीजित को काउच करने मादे माइक्रोब से हर एक और नीजम जो है वान लाइस्टाइंड तक यानि फ्रॉम बर्थ टू तिल्ट देज तक फाइट करते रगता है उससे क्या होता है वह आटाइक होता है उसके उसके उपर इंदी ऑर्गनीजम यह एल्ग ग्रवार्डिवार्ड तो ओर्गनीजम इस वर्काइब इस स्टेजिए तो चर्वार्ड़ तो ओर्गनेंगेड रगावार्ड तो तो ओर्गनेदिए कि वह अबर कांग कि प्रोग्लाम कि प्रोग्लाम कोड़ कि इम्यून सिस्टम तो हमारा बॉड़ी या किसी बी और निजम का बॉड़ी बीजिट काओजी पैथोजिन से लाइट टाइम तक अटैक होते रहता है और उसको 10 जर्रेश करनी के लिए जयानि उसा कि यह सब्सक्राइब सकते हैं उससे को हम क्या कहते हैं इम्यून सिस्टम कहते हैं तो हम हमज्ड़ा इम्यूनि प्रोग्रत कर लाइब बहुत . यह होगा हमारा इम्मोनिटी का डेफिनिशन को हम यह तो फहले समझें की मीटी जिए है क्या सब्सक्राइब ऑप ए decrease बटी the ability of body to protect, protect your fight to protect, oblique, fight, fight, fight एह गिस्य чем कि अपिरिया और किम डिर रन 1 य窑ो साधन तौ सी कि अजिष व्यां और ही फ़िर आर्ट चरेट है ईपिर फाथ चाहने करता है या हमें उससे बचाने का काम करता है उसी को हशी की इंपनिटी को ही हम लोग क्या कहते हैं या फिर मतलब कहने का मतलब किसी भी फॉरेंट पार्टिकल से ही आप कुछी दूसरे सफ्टांस के देखिए डीडी जरूरी नहीं है कि हमें सिर्फ बैक्टेरिया और वाइरस फंगाई से ही कोई टॉफिस सफ्टांस हम अपने बोडि में लेते हैं उसको डिट्रलाइज करने का भी काम हमारा इम्मीन सिस्टम करता है तो वह भी हमें डीज से बचाने का काम किया तो कोई भी फॉरेंट पार्टिकल करने का मतलब जो हमारे बोडी का नहीं है जो बाहर से आया रहा है वुषी खоло हम लोग क्या कहते है तो उसको हम लोग कि उसको लोग इम्मीनि हो इम्मीनि किसी एक पार्टिकुलर सी बैक्टरिया वाइरस के लिए नहीं है मतलब परह से फॉफंह हमें बचाने का काम करता है तो इम्मीनिटी यह अंसो नउनायश क्यों क्यों часов क्यों जो啊 कि डिजिज रेसिस्टेंस फिजिज में रेसिस्टेंस के गया बहुत बढ़ा हुआ आप रोहों ने तो उसी को हो यहां पर डिजिज रेसिस्टेंस करते हैं कि लाइक ओफ कि दिजिज पॉज अपुब्री प्राव युण फ्रॉब्री जस्टेंस रॉब्री शयर। प्रॉब्री टॉब्री टॉब्री शयर। इम्मिनिटी, सेंसिटिविटी, एलर्जी, इज़ पॉर्ड, इम्मिनोलोजी, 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 तो समझ गये हैं, अब देखो, इम्मिनिटी, एक्चोली में, टू टाइप्स के बोते हैं, इम्मिनिटी हम लोग को टू टाइप्स में जानना हैं, एक बोता है, इनेक, या इसी को कहते हैं हम लोग, नैचुरल, या इसी को हम लोग कहते हैं, नौन अस्पेस्टिप्ट, इम्मिनिटी और सेकेंड वन जो हैं, वा है, एक्वायर, इसी को कहते हैं, अडाप्टिप्ट और इसी को कहते हैं, अडाप्टीव, आपयाशिफीक इम्मुनिटी तो यह दो तरह से बता हुआ है देर टू टैप्स ऑफ इम्मुनिटी पहले दो टैप्स के हो गएं तो यहां कर दिये कितने टैप्स के इनेट और नैचरल इम्मुनिटी का मतलब हुआ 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 कि जो एम्मुनिटी हमें अपने पैरेंट से मीलाएं और साथ हुआ सी साथ ही ही है हमारे देवलोपह ऐसा नहीं कि यह को सब्सक्राइब आपना टू गुजाक में हुए था कर दियाने और अधम करिभलाव करता है यानि कि फरॉन वर्प तोसकरे उनलों को सब्सक्राइब करना याना जा व मारा वर्त हो गया है उसके बार में जो इमिटी हम के अंदर डवलॉप होता है उसको कहते हैं एक्वार्ण या अस्पेसिक या अब पैठिया का इंशक्षन हमारे अंदर हुआ तो उसके लिए जो अस्पेसिक टाइप के जो इवनिटी डेवलफ हुआ उसको कहें हम लोग अस्पेसिक इवनिटी या एक वाइड इवनिटी तो इसमें अलग अलग पैठोजन के हिसाब से अलग तरह का इनिटी इनिटी का मतलब की यह सवी तरह के पैठोजन से अलग निटेट करने का काम करता है तो इसको कहते हैं हम लोग इनिटी तो इनिटी का डेफिनिशन हमारा यही कर क्या कहता है इम्मुनिटी स्याक्राइब ये सट ए देवा बएंस एंडेन कि खो contract सो एंडियों नी सान। देक से प्रणा शींदित इंहेरिटेड फ्रॉम पैरेंट यानि यह कहां से आयान है यह हमारे पैरेंट से हमारे अंदर आ चुका होता है जबकि एक्वाय एक्वाय या स्थेश्वी क्या कहता है हमारा एक्वाय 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 या स्थेश्वी क्यूंति जो है Muhamare हमिनिट टेवलॉप आस्टर बर्थ तो उसको हम दो क्या कहते हैं, acquired और adaptive immunity कहते हैं, अब पहले हम लोग, this is A type, and this is B type, और first of all हम लोग start करेंगे, कौन सा? तो innate immunity, यहां तक की बात हम लोग देखें, हम लोग ने देखना innate immunity का, innate immunity में various types के barrier होते हैं, जो pathogen के entry को हमारे body के अंदर आने से prevent करते हैं, रोकते हैं, तो वो barrier के बारे में हमें जानना है, तो innate immunity का मतलब पहले हम जानके, यह immunity by birth हमारे अंदर होता है, जैसे हमारे body के acid, fiber खाया है, यह भी a community है, जब हम खाना खाते हैं, तो हमारे body के stomach में, acidic medium developed होता है, जैसा कि आप digestive system में आपको पढ़ा चुके हो, हाइली pH होता है, highly acidic होता है, क्योंकि वहाँ पर pH का level बहुत कम है, तो high acidic pH में वहाँ पर कोई pathogen का growth नहीं हो पाता है, तो वह भी एक हमारा क्या है, तो यह by birth आया है, कि stomach के अंदर का pH जो है, acidic medium maintained रहेगा, वह कैसे हैं, हमारे birth के बाद development नहीं हो आया है, तो वह भी किसी pathogen के growth को inhibit करता है, तो वह भी by birth immunity है, तो वह भी innate immunity में आएगा, हमारे nose में hair का होना, हमारे ear में selumen का होना, हमारे sweat में sebum का होना, जो acidic film बनाता है पसीने में, तो यह सब जो है, वह innate immunity के example है, जो किसी pathogen को हमारे body के अंदर entry कर में से रोखते हैं, तो यह by birth हमें आया है, वह नहीं सब के बारे में हमें जानना है, तो there are four types of barriers in innate immunity, जो हमारे body में developed हैं, वह कौन-कौन से हैं, there are four types of barrier for innate, यारी innate immunity कैसे काम करता है, तो उसके लिए चार barrier है नमारे body में, जैसे first में देखिए, एक होता है, physical barrier, second one is, physiological barrier, third one is, cellular barrier, and fourth one is, and fourth one is, and fourth one is, cytokine barrier, यह four barrier के बारे हम दो को देखना है, so first of all, आई हम दो देखते हैं, physical barrier के बारे हैं, physical barrier का मतलब, दो इसमें include होते हैं, एक हमारे body का skin, और दूसरा mucous membrane, जो दोनो barrier हैं, वह pathogen के entry को, body के अंदर entry करने से prevent करते हैं, रोकते हैं, ठीक हैं, आवार बार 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 बा physical barrier of our body, ठीक है, जैसे तो अगर स्वार्ट में हम बात करें किसकी एस्कीन, एस्कीन क्यों है, वो किसी भी पैथोजेन को आप देख लो, बोडी का एक कवरिंग लेयर है, जब हमारा एस्कीन कट होता है, तो ब्लड आने लगता है, या सिर्फ अगर आउटर लेयर, इस्कीन अगर हमारा किसी चीज़ से दिवाल से तकरा के, या किसी चीज़ से में चूट लग गिया इस तरह से, और यहां पर कुछ वाइट वाइट दिखेगा, तो वहां पर कुछ सेक्रेशन होने लगता है, बोडी का फ्लूट बाहर आने ल इक बहुत बड़ा फैक्टर है किसी भी पैथोजेशन के डारेक एंट्री को रोपने के लिए, बहुत ही इंपॉर्टेट पार्ट लेस्कीन, अगर यह सोचीज़ नहीं रहेगा हमारे बोडी में, तो ना जाने, इसलिए तो कभी भी कुछ कट अगर हमारे बोडी से होता है तो डार्टर सबसे क्या करते हैं रेल ऌइस सब सबसे पहले वहाँ पर बेंटेज बड़ा लगा करके फिरिम बबड़ा करके वस तरफ़र करने के क्सश्याव करते है ताकि कोई पैथोजें थरेक्ट लिए हमारे बॉडी के स्रूट से नहीं बना पाए और इस्की ने एस्क तो देखिए, आउटर पार अस्ट्राटम पॉर्णियम ऑफ एस्टील प्रिवें इंट्री ऑफ पैथोजें इंट्री ऑफ इंट्री ऑफ पैथोजेंग इंट्री अप बलड उसी तरह सेकेंड में हमें क्या बला म्यूकस मेंब्रेल म्यूकस मेंब्रेन का काम क्या है जब हम ब्रीधिंग करते हैं रेस्पारेशन ले रहे हैं तो उस समय फैरिंग्स तक डर्स्ट एंड पैथोजेन दोनों केंट्री होती है तो फैरिंग्स में जो म्यूकस मेंब्रेन है वो म्यूकस का सेक्रेशन करता है जो डर्स्ट और पैथो So mucus membrane, it secretes mucus which trap pathogen and dust and dust. to immobilize and clean teeth at fairings that interduring So this is spiration. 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 This is spiration. This is spiration. This is spiration. growth of pathogen. pathogen. Okay? This is spiration. Okay? crucify. from liver. prevent. growth of. of microbes. Okay? फिर देखिये लाइसो जाइन जो है ऐसे तो में चीज समझू कि क्या होता है कि जो भी हाइड्रोलिटिक एक्षन वाले जो होते हैं उस तोड़ने कर काम करते हैं किसी चीज को तो वो लाइसो जाइन नेचर के उते हैं तो लाइसो जाइन जो है वो प्रेजिंट होता है हमारे हर एक बोड़ी के फ्लूट में बस Cerebr recycle fluid और स्वेट और यूरीन को छोड़के तो लाइसो जाइन तीन जगा छोड़ करके जो पसीना अता है उसमें मैंनोगा दूसरा यूरीम है उसमें नहीं होगा क्योंकि दूसरा यूरीम अंलेडी ऑसिटिक मिडियम है पसीना में अलेडी सब्सक्राइब होता है उस से ऐसिदी फिल बनता है तो वहां पर और सेरेडल asked यह तीन जगा लाइसोजाइन नहीं है बाकी मैक्सिमम जगा जितने ही बॉडी फ्लूड है वहां पर यह वोता है तो लाइसोजाइन प्रेजेंट इन बॉडी फ्लूड यह टिशु फ्लूड इसप्लूड एक सेब्रो इंख्यूड स्समत्रेज़ता ही एक सत्यूड Map लेश्ट उरी एंख्यार्यमिन स्साय। इन यॉडी पराओल थी तो लाइसोजाइन काव चाह करता है है तो लाइसोजाइम जो है वो ब्रेकडाउट करने का है यानि हाइडोलिटिक निचर का होता है कि इटीज है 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 कि नेच्चर दैट प्रिवेंट ग्रोफ और कि पैथोजिन के ग्रोफ को रोपने का काम करता है कि उसके बाद में देखिए कि निच्ट है कि देखिए हैं सेवाओ तो सेवाओ का क्या है जैसा कि आप जानते हैं सेवाओ या इयर वैक्स है सेवाओ इस दा इयर वैक्स और यह सेवाओ तीन काम करता है पहला माइक्रोब्स के ग्रोफ को इन्हिबीट कर देगा जो डस्ट पार्टिकल है उसको ट्रैप करके चिपका लेगा अपने अंदर और जो भी इंसेक्ट बगएर हैं उनको रिपेल यानि आप इंसेक्ट को इयर से भगाने का काम करता है यानि इंसेक्ट जो है उनसे दूर भागते वो नहीं चाहते उसके असमेल से और उसके उससे नेचर के बज़़ा से इंसेक्ट उससे बाहर निकलना चाहते है यह तब तीन काम करता है सेवाओ तो तो यह तीन काम मैंने आपको बताया कौन-कौन सा तीनों काम को प्रालट पर यह हटाएगा सेवम स्वेट से होगा और यह सेवम नहीं सेवम का मतलब स्वेट से होगा और यह सेवम सेवम नहीं का मतलब होता है यह वैक्स और यह वैक्स का तीन काम चैकरेगा ट्रैप दस्ट पार्टिकल और और मैंक्रोब्स मैंक्रोब्स क्यूदिग क्यूदिग तो आप्यूदिग यह इंसेट शाथिव नहीं साथिव इंसेट को बहानी का प्यूदिगा में देखिए अब हम लोग सेवं सेवं का मतलग स्वेट तो एक एस्विदिक फिल्म का फॉर्मेशन कराएगा एक एस्विदिक फिल्म बनाएगा जिसके बचन से पैथोगेंग का ग्रोफ जो है वह रूप जाता है रचिया टीव खार किजिक फिल्म ग्रोफ बता है ग्रो तो पसीना का भी आना हमारे बॉड़ी के एक फिजियोलोगिकल एक्षिन में से एक है जिससे हम पैटोजिन के ग्रोथ पुरोफते का काम गरता है ठीक है अब आए इसके बाद देखें इसमें ये फिजियोलोगिकल बैरियर में हम वो सब चीद देख रहे हैं इसके बाद देखो यूरीन यूरीन के होता है वो स्लाइट्री असिडिक मिडियम का बता है जो किसी भी पैटोजिन के इंट्री को रोपने का काम करता है यूरीन एक जो रहता है यहां से यूरीन आता है। यूरेत्रा के तुछ तो वहां पर इंट्री को या उसके द्रोप को रोकने का काम कौन करेगा? तो यूरीन करेगा। उसके बाद देखिए। वेजाइना से भी कुछ सेक्रेशन होता है। तो वेजाइना सेक्रेशन भी जो है वहां स्लाइटली असिटिक मेडियम के होते हैं जो किसी भी पैर्पोज इनके इंट्री को या थासके बैक्टरिया के ग्रोथ को रोपने का काम रपता है। स्लाइटली असिटिक लिस्प्रिवेंट बैक्टरिया तो वेजाइना सेक्रेशन भी क्या करता है। बैक्टरिया के ग्रोथ को रूपने का काम करता है। अब एक देखे इस नेजल हेयर जो आपको बताये हैं हम यह हमारा नोज में जो हेयर है जैसे नेजल हेयर यही डर्प और पैथोजिन को ट्रैप करने का काम रखता है। माइक्रोब्स और पैथोजिन नहीं लिख सकते हैं। माइक्रोब्स और डर्प पार्टिकल्स तो यह सब जो हो गया हो हमारा इस तरह से यह फिजिलोजिकल बैरियर हुआ। इसको डाउट आएगा कि सब नेदर लेयर जो है वह फिजिकल बैरियर क्यों नहीं है। फिजिलोजिकल बैरियर क्यों है। तो फिजिलोजिकल बैरियर इसलिए कि जब हम रिस्पारेशन नाख के शुरू करते हैं। फिजिकल बैरियर और फिजिलोजिकल बैरियर उसके बाद में आएए थाटवान यानि पार आए यह जोटेवान और अधुरूजिकल बैरियर ऑफिजिकल बैरियर इसे बहुत सारे जो चुछ लेकोशाइड और लिंफोसाइड मैक्रोफार्स यह सब जो है वह हमारे बादी के सेलूलर बैरियर सेल है लेकिन वह एक किसी पैटोजेन के इंट्रीक और उसके ग्रोथ को रोखने का काम करते हैं तो यह सब इंक्लूड होते हैं और लिंट्ट मैक्रोफार्स भीन बैरियम् इन्टीए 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 सिर्ट दो दोओज करने इन्टी इन्टीए मैंट्रोब्स तो दिजार सेलूलर बैरियर में है और इसमें कौन फोन इंक्लूड है तो जैसे देखो यार्व यहां पॉली मॉर्फो न्यूपलियर लिंफोसाइड इसको यानि न्यूट्रोफिल उसके बाद में मोनोसाइड है एनके सेल है नैचरल कीलर सेल है यह सब जो है वह हमारे डवल्लूडिसी के पाट सेल है अगल एक यार्द हो तो उसमें आपको आएगा डववीसी डववीसी 5 ताइप के अर वो फाइट में भी लिंफोसाइट और वो यहां रोगा तो यह समझ को है वह है वह तो जहां हुआ है एक से लेकिन हमारे बोड़ी में रहते हुए भी वो क्या करते हैं तो वो किसी भी पैसोजेन के ग्रोथ एंड इंट्री को रोपने का काम करते हैं तो इसे लिए उसको हम लोग सेलूलर बैरियर में इंक्लूड करते हैं जैसे स्वास्ट में देखिए पूरा नाम है पॉली मॉन्फोर नुकलियर लीकोसाइड पॉली मॉन्फोर नुकलियर लीकोसाइड को ही यानि क्या है तहिया नुट्रोफिल है ओके पॉली मॉन्फोर नुकलियर लीकोसाइड यानि नुट्रोफिल नुट्रोफिल जो होता है वो नुमेरस लीकोसाइड सबसे थोटा भार नुट्रोफिल को लीकोसाइड यानि नुट्रोफिल जी सबसे पांचित है। चोटा और इसमें जो नुक्लीयर होते हैं वह प्रविम होते हैं यानि मॉझोडिकल होते हैं और यह मोटाइल होता है और यह जाएगी तो नियुट्रोफिल, उसको फैडो साइटोसिस सेल के भी तौपिक में आपको आया होगा, लाइसोसोम में भी आया होगा, अमीबारे भी आया होगा, तो इन गल्स करके और उसको किल करने वाला काम जोड़ है, तो इस फैडोसाइटोसिस किलर इसी लेज को बोलते हैं, तो इस फैडोसाइटोसिस किलर सेल हैं, और यह जो यह लगवा, 40-75% अफ टोटल लुकोसाइट का वरता है, कौन? तो नियुजोफल यानि PMNL से, कितना 40-75% अफ टोटल लुकोसाइट का, लुकोसाइट का जो टोटल लुकोसाइट हैं हमारे बोली में, उसका 40-75% अफ टोटल लुकोसाइट हैं, तो देखिए, अफ टीज, मल्टी लोग, मल्टी लोग यानि नुक्लियस जो होगा, वो मल्टी लोग होगा, मल्टी लोग, मल्टी लोग, शॉट लाइट, फिर्णा देखिए, अधना कंस्चिट्एंट, इस सब्सक्राइब विवंग बन इसके अवी खवज कर दो कि एकता है तो 40-42, 40-75% और टोटल लुकोसाइट, तो जो टोटल लुकोसाइट है, उसका 40-75% तर होता है, और चुपिए जासे हैं क्या लिकें, क्लियर, सॉट लाइट होता है, तो एक सेलूलर बैरियर में एक यह हुआ, सेकंड में देख लिए मोनोसाइट, यह लार्जेस्ट है, लार्जेस्ट लार्जेस्ट लुकोसाइट होता है, और यह 10-20 आवर्ज के लिए सर्वाइब करता है, और यह सर्वाइब कितना है, तो यह लागवग 2-10% आवर्ज टोटल लुकोसाइट का होता है, मोनोसाइट आपको लागव रहना जिरूरी है, ज्योंकि मोनोसाइट से ही important आवर्ज देखें के एक मैक्रोफास तो, तो मोनोसाइट के बार मुदो देखें के मैक्रोफास और जो मैक्रोफास है, वो मोनोसाइट से ही बनता है, कैसे अभी देखें है इस इस चीजो लॉटकल बैर्या कम्प्लीट यह सब सारा बात जो है से जो लॉटकल बैरियर का मिटा रहे हैं आपको, उमीद है आपको और नो टाउन कभी या होगा? कि अब देखें कि उसके बाद में है यह मैंक्रोफार्स क्या होता है कि जब मोनोसाइट बन के आता है और बनने के बाद में वह आठ घंटे तक हमारे ब्लड एस्ट्रीम में घुमता है आठ घंटे घुमने के बाद में वह अपने नज़्दिकी टिशू के अंदर चला जागा और नज़्दिकी टिशू के अंदर जा करके नमबर आफ जो सेल ओर्गनेल से उसको बढ़ाएगा और नमबर आफ लाइसोसों को बढ़ा करके अपना साइज बढ़ा कर लेगा और तब उसके बाद में वो वापिस से ब्लड एस्ट्रीम में आ जाएगा अब उसका साइज बढ़ा हो गया है तो उसका वर्क बढ़ा हो जाएगा अब जो भी उसे पैथोजेन मिलेंगे उस पैथोजेन को वो इंगल्फ करके मारने का काम करेगा तो उसी को कहते हैं मैक््रो मतलब बड़ा होता है और फाज मतलब ने चलता है जैसे आप बैक्टेरिया पढ़े होंगे तो बैक्टेरियो आ?, यह अज वैरल एक वाइक्टेरिय उसका ऊजाना गया पर मेंतवाज किसे बन क्याता है तो मोनोचाइट मी जो है वह तो आपको लिए उड़ेयब 통 है और हमारे बाॉडिकected में कि अलग औलग ना जैसे आप लोग पल्मोनेली यंगे सब करो लग अलग होगता है। वुक के लिए हुझेर, बलग होंके बढ़ाता है टीशू फ्लूट से यानि बॉडी फ्लूट से वो घूंबता रखेगा तो जो कुछ ऐसे मैक्रोफाज जो एक ती और में रहते यानि वहीं पर आपकरें उसी का अलग-अलग मैक्रोफाज का अलग-अलग और गरम में नाम है जैसे कूफर से कहां बोलते हैं पंपोर्मोनरी का बोलते हैं तो बोन के लिए बोलते हैं तो अलग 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 जगा पर मैक्रोफास का हिस्टोसाइट्स यानि कि करेक्टिव टिशू के लिए हो गया इतने सारे नाम जो है वो अलग-अलग मैक्रोफास का अलग-अलग औरण के लिए दिया होगा तो मैक्रोफास में तुम स तो जब मोनोसाइट सर्कुलेट करता है हमारे ब्लॉड में फॉर एट आवर्स कितने जरी के लिए तो एट आवर्स के लिए कि मोनोसाइट कि अधर कुलेट इनका ग्यज़ किमोर्स एट करो एट आवर्स के लिए अधर्स कि लिए किलेट शें लिए तू बीकॉंस नाज पॉर और पॉर मैक्रोपास और यह इनलाज होकर के क्या मन जाएगा मैक्रोपास मैक्रोपास इस लॉणाओ लॉण लॉड़ और यह जाज जाज ओर और नियुक्त आइंड लाइसोस को टीट इंगल्ब पैफोजेन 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 फिर जो भी पैफोजेन होगा उसको इंगल्ब करकी और मारने का काम जो है वह मैक्रोफाज कर देता है जाती साथ आप चांदते हैं कि मैक्रोफाज जो है कि वह अलग अलग बॉडी में क्या भी अब बताए कि अलग अलग उसका नाम होता है यह है फिलिफ लेंगे हम गो नेम आप मैक्रोफाज नेम आप मैक्रोफ़ अए इंग आप तीवें प्रिमोनरी एल्वियोलर मैक्रोफास यह कहां है लंग्स में कुफर से कहां है तो यह लीवर्ण और ग्लोमेलुलर प्रेंट ब्रोमेलर घ्लोमेल व्रुम्स कामता है लिए व्रिमोने लिए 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 लग्स मेलाश सीलू्स 2 अश्टियो। साहीं अश्टियो ब्लास्ट और और आस्टियुक्लास्ट आस्टियूक्लास्ट हो जाएका मैप्नमत्रोफार्स और जो होता है जो उस्ट बोन के सए गवनth úr हाँ तॉकलास्ट जो एका उप वन करता है डोयार और यह कहां है कि इन बोन कि उसके बाद में और मोली हो गया उपर हो गया और और यह होगता है यह माइक्रोग्लियर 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 से कहां इन ब्रेन और माइक्रोग्लियर ब्रेन का है तो मैसेंग्यल हो जाएगा लोमेरूलर लोमेरूलर मेसेंजियर यह हो जाएगा किट्नी में लोमेरूलर मेसेंजियर और इस्तोसाइज कहां होगा इन कनेक्टिव थीशु में इस्तर नाम हो गया इस्तोसाइज तो यह मैक्रोग्लियर का नाम आपको याद आखना इससे बहुत बहुत सब्सक्रूस्ता है यह जो इंपॉर्डेंट एक जगा है वो मैंने आपके एक जगा कर दिया है पॉल्मोनरी अलियोलर कूफार ऑस्टियो क्लाज माइक्रोग्लियर से ब्रें के लिए हैं लोमेरूलर मेसेंजियर किट्नी के लिए हैं इस्तोसाइज जो है वाग कनेक्टिव किशु के लिए यह अब लटने बहुत देखिए तो यह मैट्रोफाज हो गया मैट्रोफाज के बाद में ने जुराव कि लग से जिसे हम दोब सॉट में बोलते हैं एनके से एक तो मैट्रोफाज हमारा था यह हमारा हो गया सेल्ट दाहियर में खोश तो एनके सेल नेचरल किलर सेल नेचरल किलर सेल इस एक टाइप ओफ लिंफोसाइट जैसे बी लिंफोसाइट और टी लिंफोसाइट होता है तो उसी तरह से यह एक किसरा टाइप होता है नेचरल किलर सेल ठीक है इस इस ए टाइप ओफ लिंफोसाइट कि देट अपर इंग लिपनोड रेड बोन मैरो लिपनोड में रेड बोन मैरो में एंड एस्प्लीम यह तीन जगब को यह और यह वह एक लिंफो साइट तो यह था आपको ध्यान में रखना होता है एक इंपोर्टेंट बात यह होता है कि इसके पास कि दूनोड है यानि कहने कामकलो यह एक पॉइंट जो है वह आगे आपको समझ गागागा जिए मैं लिख रहा हूं कि दूनोड इस दो नौट है एंटिजेंट रेसेप्टर लाइक बी सेल एंड टी सेल इसके पास बी सेल और टी सेल के जैसा एंटिजेंट को इसके पास उनके जैसा एंटिजेंट रेसेप्टर नहीं होता है जो एंटिजेंट से अटैट्स हो सके वैसा नहीं है तो यह क्या जरता है यह पैथोजेंट को या एंटिजेंट को दो तरीके से दिस्टोई करता है एक जो तरीके साट्य। एक जो तरीका है वहा है साइटोलाइसिस इसमें क्या करता है साइटोलाइसिस में क्या होता है एनकेसेल प्रोड्यूस्व करें परफॉरिम ख्रॉरिम केमिकाल ऑप lle एक इनकेसेल प्रोड्यूस्व बनाने का काम लोगǬ उक्ता है देख ब्रेक दी देख ब्रेक दी मेंब्रेन और परफोजें फिल और उसी चीज़ को आपको लाइसिस कहा देते हैं तो साइटोलाइसिस का मतलब कि या उस जो पैथोजें आया है एक ऐसा केमिकल यानि परफोरिम बनाता है जो पोर का फॉर्मेशन करेगा जिसके तो जो पैथोजें या माइक्रोब्स के जो मिम्ब्रेन है तो जो पैकली या माइक्कलोव भॉडी में आएगा यानि प्यक्रिया थी नहीं पूर कर देगा अगर पूर कर दिया तो उसका सेल क्या हो गया पूर होगा तो उसके जो सेल की वह बाहर आ जाएंगे जिसके वज़ा तो इस चीज होता है इसमें आपक्टोसीज, यानि कि नेचुरल सेल देट, ऐसा काम करेगा जिससे जो पाथोजेन है वो नेचुरली देट कर जाए, तो मेंस आपक्टोसी मेंस नेचुरल सेल देट, तो वो जो पाथोजेन आया है वो नेचुरली देट कर जाए, तो उसी को कहते है हम लोग अपक्टोसीज, तो नेचुरल इनके सेल का तीन बात ही आपको याद अपना है, या एक करह का लिंफोसाइट है, होता कहा काना है, तो लिंफ नोड में, युको कैसे मालता है, तो एक परफोरीन केमिकल को बनाएगा, और वो परफोरीन केमिकल प्लाज्मा मेंब्रेन में पूर करेगा, जिसके बज़ा से उसके सेलुगर कंटेंट बाहर आएगे और वो पैफोजेन मालते हैं, या दूसरा हुआ, अपक्टोसीज के बज़ा से, हम लोग देखेंगे एक लाज पार्ट जो है हमारा इसमें है वह है यानि कौन-कौन सा फिजिकल बैरियर देख लिए आप लोगोंने फिजिलोजिकल बैरियर, सर्जुलर बैरियर अब लाज है साइटो काइंड बैरियर लाज में साइटो काइंड बैरियर क्या क्या बैरियर का मतलब हुआ कि जो हमारा बॉडी का कोई भी से किसी वाइरस से वैंटेटेड है तो वह हमारा से एक केमिकल का सेक्रेशन करेगा जिसे क्याता है इंटर्फेरॉन और वह इंटर्फेरॉन उसंदेंफटेट सेल के जितने भी नसदीखिंगी सेल होंगे उसको वाइरस इंफेट्शन से बचाने का क्या क्या है तो इसजिको इसकी कहते हैं आंए साइटोकाइं जा इस एक केमिकल और इसमें बहुत सारे chemical include है जैसे lymphokine lymphocyte से बंद के आता है ठिक है इंटर लिकॉंस होता है, इंटर फेरोन होता है तो cytokine is a chemical, अभी बस इतना समझे cytokine is a chemical like lymphokines secrets by lymphocytes तो lymphokines का सेक्रेशन, lymphocytes होता है या भी एक cytokine है or viral infected safe secretes डेशन, और टाइच्र बड़क्ता इंटरों तर दुझ अधर अग्ता दोर्बक्ता तर अनर्डरों समय जाए उप्ड़ेशन, या निए टाफ्ता प्रफ्रेशन, वाप्ता प्तात्ष्जच्स्राव का तरन दुझ कि नेवर से डाप्रोटेक्ट नेवर से तो चाहे इंटर्फेरोन हो या फिर इंटर्फोकाइब्स हो या इंटर्लीउसीन हो यह सब आगया भी आएगा लेकिन इतना समझो कि कोई भी हमारा सरीर का वाइरल इंटर्फेरोन का सेक्रेशन करेगा और वह इंटर्फेरोन अपने आसपास के नजदी की सेल को उस वाइरल से बचाने का काम करेगा तो इसी को आप लोग कहता है साइटोकाइब्स नर्थ तो इस तरह से हमारा एक इनट इमुनिटी गुए इनेट इमुनिटी के बाद में हम लोग को थोड़ा सा देखना है इन्फलामेशन भी हम लोग करेंगे फीवर को करेंगे और कोज पार्ट रोबोट कोज का जो पास्चुलेट है उसको कम्प्रीट करना है तो वो भी हम लोग आप नेट प्लास में करेंगे वो कि थए ऐसने पास्च हूएराएर भी हम लोग काईब लोग लोग के करेंगे